हेलो दोस्तों, I hope you all are doing good. Friends, IGNOU की तरफ से आप सभी के लिए नया नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है बीएड एडमिशन के रिगार्डिंग। जी हाँ फ्रेंड्स, जनवरी 2024 सेशन के लिए बीएड एडमिशन ओपन होने वाले हैं, जिसके लिए आपको सबसे पहले एंट्रेंस टेस्ट में अपीयर करना पड़ेगा। तो उसी के रिगार्डिंग नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है। मेक श्योर वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए एंड नोटिफिकेशन आइकन को भी ऑन रखिएगा। सो IGNOU की तरफ से नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है BEd admission announcement. So let's see the notification friends. ये नोटिफिकेशन है आपके सामने स्क्रीन पर आप देख सकते हैं जनवरी 2024। सो फ्रेंड्स, जो एंट्रेंस टेस्ट है वो होने वाला है आपका सेवेंथ ऑफ जनवरी को, और उसके लिए क्या आपकी एलिजिबिलिटी होने वाली है, क्या एज बार है, क्या इंपॉर्टेंट डेट्स हैं जो आपको याद रखनी ज़रूरी है, कितनी आपको फीस देनी होगी और आप कैसे अपने आप को एनरोल कर सकते हैं, मतलब रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। पूरी डिटेलिंग्स इस वीडियो में शेयर होने वाली है आपके साथ। वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं फ्रेंड्स एलिजिबिलिटी की, क्या आप एलिजिबल हैं भी या नहीं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले candidates with at least 50% mark either in bachelor's degree और इन मास्टर्स डिग्री, या तो आपने बैचलर्स डिग्री की हो या मास्टर्स डिग्री की हो जिसमें आपके कम से कम 50% मार्क्स आए हों। अगर हम स्ट्रीम्स की बात करें तो science, social science, commerce, humanities, किसी भी स्ट्रीम से आप बिलोंग कर सकते हैं, डजेंट मैटर। उसके बाद बात करते हैं बैचलर्स इन इंजीनियरिंग। अगर आपने इंजीनियरिंग की है, बीटेक की है, technology with specialisation in science and mathematics, तो आपके पास साइंस और मैथमेटिक्स ज़रूर होना चाहिए। और यहाँ पर जो आपके मार्क्स की लिमिट है उसे 55% मेंशन किया गया है। And any other qualifications equivalent thereto, या फिर कोई और क्वालिफिकेशन जो इसके बराबर हो। एंड ऑल्सो यहाँ पर देखिए एंड भी मेंशन किया गया है, ये एक क्राइटेरिया है एंड सेकंड क्राइटेरिया भी आपको फुलफिल करना पड़ेगा अगर आप IGNOU से बीएड करना चाहते हैं तो। सो फ्रेंड्स, उसमें यहाँ पर बताया गया है आपको अगर आप ओडीएल मोड में IGNOU से बीएड करना चाहते हैं, you must be trained in service teachers in elementary education. And secondly, candidates who have completed a NCTE recognized teacher education program through face to face mode. Regular mode में आपने NCTE recognized कोई भी टीचर एजुकेशन प्रोग्राम किया होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर फ्रेंड्स जो रिजर्वेशन की भी बात की गई है वो मैं यहाँ पर आपको बता देती हूँ। जितने भी S C, S T, O B C, non creamy जो लेयर है उसके अलावा P W D, E W S candidates होंगे, उन्हें 5% मार्क्स के लिए एग्जेम्पशन दी जाएगी, मतलब रिलैक्सेशन दिया जाएगा। उसके अलावा यहाँ पर आपको बताया गया है कि जो भी वॉर विडो कैंडिडेट्स हैं या फिर कश्मीरी माइग्रेंट्स हैं वो भी यूनिवर्सिटी रूल्स के अकॉर्डिंग अपने लिए एग्जेम्पशन मतलब रिजर्वेशन अवेल कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं फ्रेंड्स जो है एज। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एज नो बार मेंशन किया गया है, मतलब एज इसमें आपकी मैटर नहीं करती, आप IGNOU से बीएड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, चाहे आपकी कोई भी एज हो। उसके बाद admission criteria and reservation. So friends, यहाँ पर आप देखिए बैचलर ऑफ एजुकेशन प्रोग्राम मतलब BEd, admission to this program is merit based. Friends, जो एडमिशन है वो मेरिट बेस्ड है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं एंट्रेंस टेस्ट की, जो सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि एंट्रेंस टेस्ट है वो सेवेंथ ऑफ जनवरी को है। आप IGNOU में डायरेक्ट एडमिशन नहीं ले सकते, ये सब क्वालिफिकेशंस आपके पास होनी चाहिए, आप तभी एलिजिबल होंगे एंट्रेंस के लिए। एडमिशन के लिए आप जब एलिजिबल होंगे जब आप एंट्रेंस क्रैक कर लेंगे। सो, यहाँ पर आप देखिए मेरिट बेस्ड होने वाला है। उसके बाद रजिस्ट्रेशन जो आपको कराना है, यहाँ पर आपको बताया गया है कि ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर के बाद आप अपने आप को रजिस्टर करा सकते हैं IGNOU के ऑफिशियल वेबसाइट से। थाउजेंड रुपीज आपको फी पे करनी होगी फॉर द एंट्रेंस एग्जामिनेशन। जो इंपॉर्टेंट डेट्स आपको बताई गई हैं, जैसे कि यहाँ पर अवेलेबिलिटी ऑफ इंफॉर्मेशन बुलेटिन, तो ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर के बाद ये रिलीज कर दिया गया है। Online submission of application form, फिर से यहाँ पर ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर की डेट दी गई है, बट फ्रेंड्स इसे आज के दिन ही रिलीज किया गया है। आप थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर तक अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म फिलअप करने के लिए फ्रेंड्स आपको इस वेबसाइट पर आना होगा, इसका लिंक भी नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं। मैं सभी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। So BEd admission portal link पर आपको क्लिक करना है तो आपके सामने ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। उसके बाद हम बात करते हैं एग्जामिनेशन डेट की, जो होने वाला है सेवेंथ ऑफ जनवरी को, और आपको टू आवर्स दिए जाएंगे अपने एग्जामिनेशन को कंप्लीट करने के लिए। That mean duration of the exam is two hours. So friends, यहाँ पर आपको दोबारा से मेंशन करके दिया गया है, for any query please contact the phone number यहाँ पर दिया गया है स्कूल ऑफ एजुकेशन। सो कोई भी क्वेरी है, क्वेश्चन है तो इस फोन नंबर पर आप कॉल कीजिए और वो आपकी रिजॉल्व हो जाएगी and you will get the answers. So friends, यहाँ पर सिंपली मेंशन किया गया है कि कोई भी फोन या इलेक्ट्रिक डिवाइस अलाउ नहीं किया जाएगा, तो आप उसे लेकर मत जाइएगा। आप इसे दोबारा से पढ़ सकते हैं, इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। सो आई होप ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। Thank you for watching the video till end. See you soon in the next video.